नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Chopra dairy farm में आप सभी का welcome है। आज की वीडियो मैं इस टॉपिक के ऊपर कवर करने वाला हूं जो कि मोस्ट प्रोबेबली हमारे महाराष्ट्र के, कर्नाटक के और बिहार, कलकत्ता, मतलब 2000 किलोमीटर के आसपास के जो दूर दूर से फार्मर्स आते हैं गायें परचेज करने के लिए Punjab में, क्योंकि जो उनकी डिमांड होती है कि सात महीने आठ महीने की प्रेगनेंसी वाली काउस की, तो उनके क्या-क्या इश्यूज हो सकते हैं, क्या-क्या उनको सावधानियां रखनी चाहिए, और तीन ऐसी इंपॉर्टेंट बातें इस वीडियो में कवर करूंगा जो कि हर फार्मर को जो परचेज करने आने वाले हैं वहाँ नुकसान ना हो, इसके लिए बचाव कर सकती हैं। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। और जो सब्सक्राइबर फार्मर्स हमारे पास वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी ही NOLLEDGEABLE वीडियोस हम शेयर करते रहते हैं और काउस की, बफेलोस की जो सेल के लिए भी स्टॉक अवेलेबल होता है वो भी हम साथ साथ में शो करते रहते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो फार्मर्स इतनी दूर से आते हैं तो उनकी डिमांड कच्ची गाय की क्यों होती है, मतलब सेवन एट मंथ की प्रेगनेंसी की क्यों होती है, उसका आपको एक चीज़ कारण बताना चाहता हूँ। क्योंकि लॉन्ग जर्नी में जब काउस ट्रेवल करती हैं तो दूध वाली गायें या मिल्किंग काउस में ये प्रॉब्लम देखने को मिलती, मिलती है कि उनका कैल्शियम लेवल स्लो डाउन हो जाता है। कैल्शियम डाउन होने से गाय में आ, उठने में, चलने में वीकनेस की, टेम्परेचर तोड़ देती है गायें, प्लस मैस्टाइटिस की भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसीलिए गायें प्रेग्नेंट लेना पसंद करते हैं फार्मर्स। अब एक, एक डेढ़ महीना कच्ची क्यों लेते हैं गायें? जब यहाँ से समझिए कि दूसरी स्टेट में जाती है तो उसको मेन तो ये बात होती है कि ट्रैवलिंग का जो स्ट्रेस है उसको दूर करने के लिए कम से कम भी पंद्रह दिन का टाइम चाहिए होता है। अगर हम रेडी टू डिलीवरी गायें दे देते हैं फार्मर को तो वो जाते ही बच्चा दे देगी और स्ट्रेस उसका कवर नहीं हो पाएगा। तो फार्मर क्या बोलेगा कि हमें गायें तो अच्छी मिली थी बट उसमें हमारा लॉस हो गया। और लॉस होने के कारण यही होते हैं कि पूरा एडजस्ट नहीं हो पाती गायें, कि जो बॉडी वेट इनका यहाँ पे है वो वहाँ जाके स्टेबल नहीं हो पाता। तो पहले हमें एक डेढ़ महीना कच्ची गायें ढूंढनी है। चलो वो भी अगर फार्मर ने परचेज कर ली तो उसकी सबसे पहले ये देखना है आपने कि गाय के चारों थन वर्किंग होने चाहिए, चारों टीट्स अच्छी तरह चेक करने चाहिए, क्योंकि कई काउज होती हैं जिनकी मिल्किंग होने के बाद जब ड्राई करते हैं तो टीट्स में प्रॉब्लम आ जाती है और फार्मर्स उनको बेच देते हैं। तो ये आपकी फर्स्ट बनती है अपनी जिम्मेवारी की थन जरूर चेक करें। अगर आप ऑनलाइन भी ले रहे हैं तो थन जहां से भी परचेज कर रहे हैं तो उनको बोलो चेक जरूर करवाएं। और अडर की पार्टीशन बिल्कुल सही होनी चाहिए, अडर बिल्कुल अच्छी तरह से ड्राई हुआ दिखना चाहिए आपको कि अडर अच्छे से ड्राई हो चुका है, मतलब दूध अच्छे से सुखा चुकी है गाय।
प्लस आपको दो चीज़ें और बता दूं कि अगर सेवन मंथ की प्रेग्नेंट है काओ तो उसको ड्राई पीरियड में होके पूरा दूध ड्राई होना चाहिए। जो एट्थ मंथ की काओ है उसका बॉडी वेट ऐसा होना चाहिए कि मतलब कोई भी वीकनेस उसमें शो नहीं होनी चाहिए, हड्डी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, क्योंकि ट्रांजिशन पीरियड होता है ये गाय का, जो आठवां महीना गाय का प्रेगनेंसी का होता है, उसमें गाय ने अपनी प्रोटीन और अपनी बॉडी बनानी होती है, क्योंकि बच्चा देने के बाद उसमें समर्था बनी रहे दूध देने की, और बच्चा देने के बाद जो कमजोरियां आती हैं, टोनोफॉस्फोरस की कमी आती है और इनमें कैल्शियम की कमी आती है, वो पूरी हो सके। अगर कोई गाय आपको लगता है कि थोड़ी सी वीक रह गई है तो उसको आप माइफेक्स या कैल्बोरोल जेल आती है, कैल्बोरोल सॉरी आईवी चढ़ाते हैं, मतलब सलाइन में चढ़ा सकते हैं गाय को, वो आप अपने डॉक्टर से रिकमेंड करके अगर कोई गाय वीक है डिलीवरी के टाइम पे तो उसको पहले ही चढ़ा सकते हैं कि गाय को प्रॉब्लम ना आए। उसके बाद मेन एक चीज़ होती है कि गाय हम अगर कई बार फार्मों से परचेज कर लेते हैं तो गाय बहुत फैटी है, आपको देखने में लग रहा है कि शायद ये सात महीने की आठ महीने की प्रेग्नेंट है, बट कई बार जो फार्म वाले हैं वो भी आपको बताते नहीं कि गाय खाली होती है या रिपीटर होती है। रिपीटर गाय भी इतनी मोटी हो जाती है। उसको आपको एक ही आ, मतलब दो मेथड हैं, या तो आप अपना डॉक्टर साथ लेके आइए, आप हाथ डलवा के चेक भी करवाइए, और दूसरा आपको ये ऑप्शन मिलता है कि आप ब्लड टेस्ट करा के प्रेगनेंसी का टेस्ट दे सकते हैं, उसमें कि आपको पता चल जाएगा कि गाय आपकी प्रेग्नेंट है या नहीं है। इसके बाद जो आगे आगे जो मतलब हमारे काउस वगैरह गई हैं महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, जो उनका फीडबैक आता है, रिव्यूज़ आते हैं, तो उनको मेन ये प्रॉब्लम होती है कि जब काविंग हो जाती है गाय की, तो काविंग होने के बाद उनको संभालना, उनकी देख रेख करना, तो ये मेन होता है। जैसे कि ये हीफर है, फर्स्ट टाइम इसकी काविंग होनी है, तो आप देख लीजिए कि ये पाँच छः महीने की प्रेग्नेंट हीफर की हाइट, बॉडी वेट बहुत अच्छा है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है ब्रीड। तो इसको दूध पे भी हम तभी लेके आ सकते हैं जब इसकी मैनेजमेंट अच्छी हो। और एट्थ मंथ में जैसे कि मैंने बताया कि इनकी ट्रांजिशन फीड शुरू हो जानी है, ट्रांजिशन फीड में इनको बॉडी वेट बनना अच्छा शुरू हो जाना है। बट डिलीवरी के टाइम पे अगर आपका एनिमल जेर सही से, प्लेसेंटा जिसको बोलते हैं, प्लेसेंटा सही से नहीं गिरा रही, तो आपका एनिमल बॉडी वेट पूरा तोड़ देगा, उसको कम से कम रिकवर होने में एक महीना लगेगा। इसके लिए हमें क्या चीज़ें देखनी चाहिए कि जब आपका एनिमल काविंग करता है, बच्चा देता है, तो उसको पूरा प्रॉपर ध्यान रखना चाहिए। उस टाइम छः घंटे के आसपास गर्म पानी और गुड़ देना चाहिए, और हो सके तो माइफेक्स की एक बोतल लगा दो कि गायें आपकी डिलीवरी के बाद जल्दी जेर डाल दे। तो ये तो हो गई सेवन मंथ से लेके डिलीवरी तक की आपकी जो आती हैं परेशानियाँ, उसके बारे में थोड़ी बहुत ही पॉइंट्स और ख़रीदारी के समय आपको मेन क्या चीज़ें देखनी है? अगर आप Punjab में ख़रीदारी कर रहे हो तो गाय का बॉडी वेट आपको इतना देखना है कि काविंग के बाद ये वीक ना हो। लेग्स स्कोर अच्छा हो, जो टांगे बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, बॉडी वेट बिल्कुल रीढ़ की हड्डी सीधी होनी चाहिए। ये ये हीफर्स हैं पाँच पाँच छः छः महीने के प्रेग्नेंट है सात सात महीने के प्रेग्नेंट है तो इनमें बॉडी वेट इतना अच्छा है तो अडर ये देखिए अभी बनाना शुरू कर लिया बछड़ियों ने। <coughs> इनकी ब्लड लाइन अच्छी है तो इनकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। और अच्छे सीमन्स यूज़ करेंगे तो आप अपनी ब्लड लाइन इनकी अच्छी और तैयार कर सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स होते हैं जो हर फार्मर को ध्यान में रख के लेने चाहिए एनिमल्स। और हमारा मेन मोटिव यही होता है, अगर कोई वीडियोस हम शेयर कर रहे हैं तो सिर्फ उसमें गाय के सेल परचेज के बारे में बताया ना जाए, बट कोई ना कोई इंफॉर्मेशन ऐसी दी जाए जो कि बाहर के स्टेट के FARMERS के लिए ज़रूरतमंद हो और उनको फ़ायदा दे सके वो चीज़ें। हमारी नेक्स्ट वीडियोस भी कंपैरिजन के ऊपर आएंगी, जो कि सेकंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन से लेकर सेवन्थ जनरेशन तक के काउज हम दिखाएंगे उसमें कंपैरिजन करके। तो आने वाली वीडियो भी ज़रूर देखते रहिए और वीडियो देखने के लिए सभी FARMERS का बहुत बहुत धन्यवाद।